नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Nursing Career Club के diploma in operation theatre technician के ऑनलाइन सेक्शन में। दोस्तों, आज का हमारा चैप्टर है माइक्रोटोमी। हम इस चैप्टर के अंदर निम्नलिखित पॉइंट्स कवर करेंगे। पहला है Introduction, दूसरा है टाइप्स ऑफ microtome, तीसरा है Knife यूज्ड इन microtome, चौथा है Microtome knife sharpening, पांचवा है Paraffin section cutting. तो आइए अब हम बात करते हैं सबसे पहले Introduction के बारे में कि माइक्रोटोमी क्या होता है। लाइट माइक्रोस्कोप सेक्शन की शुरुआत में जहां मैनुअली प्रिपेयर्ड रेजर ब्लेड मशीनों का उपयोग करके तैयार किया गया है, जो PATHOLOGY के लिए हिस्टोलॉजी में एप्लीकेशन के लिए एक सैंपल से एक्सटर्नली थिन सेक्शन को कट करते हैं। सैंपल के टाइप्स और डिजायर्ड थिकनेस के आधार पर डायमंड ब्लेड्स के लिए स्पेशल मेटल ग्लासेस का उपयोग करते हैं। सभी माइक्रोटोम्स मेन पार्ट्स से कंसिस्ट होते हैं। Base, microtome body, knife attachment, knife holder, tissue holder के मटेरियल्स। सेक्शन थिकनेस को एडजस्ट करने के लिए एक एडवांसिंग मैकेनिज्म का उपयोग किया जाता है। मॉडर्न microtome प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट है जो समान रूप से थिन सेक्शन को कट करने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के लिए जहां कई हजारों का मैग्निफिकेशन संभव है, एक सेक्शन की थिकनेस आमतौर पर 10 एनएम के ऑर्डर की होती है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ माइक्रोटोम्स के बारे में। Cambridge rocking microtome, rotatory microtome, base sledge microtome, sliding microtome और Freezing microtome या Cryostat. Cambridge rocking microtome यह केवल Paraffin section cutting के लिए डिज़ाइन किया गया है। यह डिज़ाइन में ओल्डेस्ट, चीप और यूज़ करने में सिंपल होता है। एक्सटर्नली रिलायबल होता है। टिश्यू आर्क के माध्यम से आगे बढ़ता है क्योंकि यह नाइफ की तरह बढ़ता है, जिससे सेक्शन कर्व्ड प्लेट में कट जाता है। बहुत थिन सेक्शन को प्राप्त करना डिफ़िकल्ट होता है। एक मेजर डिसएडवांटेज ब्लॉक के आकार की एक लिमिट है जिससे काटा जा सकता है। जैसा कि हम इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि यह कैम्ब्रिज rocking microtome का है, जिसमें block, knife, knife adjustment, clamp, block holder, tilt adjustment, microtome adjuster, operating handle और ड्राइव व्हील को दर्शाया गया है।
Rotate rotary microtome rotary microtome operation एक हैंड व्हील के एक्शन पर आधारित होता है, जो एक ब्लॉक के एडवांसमेंट को रिजिडली हेल्ड नाइफ के टुवर्ड्स एक्टिवेट करता है। ब्लॉक लाइफ के संबंध में एक वर्टिकल प्लेन में अप और डाउन चलता है और इसलिए फ्लैट सेक्शन में कट करते हैं। मशीनें लाइट वेट होती है। एक कंटिन्यूस रिबन में पैराफिन वैक्स मटेरियल को काटने के लिए सुटेबल microtome होता है। हैवी ड्यूटी के लिए microtome ड्राइवर इंस्ट्रूमेंट को सिंथेटिक्स रेजिन में एम्बेडेड हार्ड मटेरियल सेक्शन में इस्तेमाल किया जाता है। फ्रोजन सेक्शन को कटिंग करने के लिए रोटरी microtome अधिकांश स्टेट मिलता है। जैसा कि आप इस स्लाइड के माध्यम से देख सकते हैं कि ये रोटरी microtome का डायग्राम है। Base sledge microtome, ये लाइट माइक्रोस्कोपी के लिए होल ऑर्गन सहित पैराफिन और रेसिन एम्बेडेड मटेरियल के लार्ज ब्लॉक्स को कटिंग करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। जब लार्ज हार्ट ब्लॉक्स की सक्शनिंग के करते समय एक मेजर एडवांटेज होता है। इसका उपयोग various industrial applications, woods, plastic etcetera से मटेरियल को कट करने के लिए भी किया जा सकता है। ब्लॉक होल्डर को एक स्टील कैरिएज पर लगाया जाता है जो बैकवर्ड्स और फॉरवर्ड्स एक फिक्स्ड हॉरिजॉन्टल नाइफ के साथ स्लाइड करता है। एडवांटेज है heavy, very stable, not subjected to vibration होता है। Paraffin वैक्स एम्बेडेड सेक्शन बहुत इजीली कट जाते हैं। डिसएडवांटेज हैं प्रैक्टिस के साथ रूटीन पैराफिन ब्लॉक से सक्शन को किसी भी अदर टाइप के microtome के रूप में क्विकली काटा जा सकता है। जैसा कि आप इस स्लाइड के माध्यम से समझ सकते हैं कि ये Base sledge microtome का डायग्राम है। Sliding microtome sliding microtome और पहले डिस्क्राइब्ड मॉडल्स के बीच फंडामेंटल डिफरेंस ये है कि इस इंस्ट्रूमेंट के साथ ब्लॉक स्थिर रहता है, जबकि सेक्शनिंग की प्रोसेस के दौरान microtome Knife चलता रहता है। सिलोइडिन एम्बेडेड टिश्यू ब्लॉक्स को कटिंग करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। नाइफ और ब्लेड स्टेशनरी होते हैं, इसे सेक्शनिंग के दौरान स्पेसिमेन स्लाइड करते हैं। पैराफिन के लिए भी उपयोग किया जाता है, जैसे कि वैक्स एम्बेडेड सेक्शंस। जैसा कि हम इस स्लाइड के माध्यम से देख सकते हैं कि ये Sliding microtome का एक डायग्राम है।
Freezing microtome. Microtome की यह form thin to semi thin sections को फ्रेश फ्रोजन टिश्यू कटिंग के लिए उपयोग की जाती है। Freezing microtome एक ऐसी स्टेज है जो इक्विप्ड होती है जिस पर सिलेंडर से लिक्विड कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करके टिश्यू को क्विकली फ्रोजन किया जा सकता है। कुछ कूलिंग सिस्टम्स Knives को सेम टाइप में कूल करने के लिए अलाउ करते हैं। इस टाइप के microtome के साथ थिन सेक्शंस को प्राप्त करना बहुत डिफिकल्ट होता है। जैसा कि हम इस स्लाइड के माध्यम से देख सकते हैं कि ये Freezing microtome का एक डायग्राम है। तो आइए अब हम इससे रिलेटेड एक प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन है, which kind of microtome is used for the frozen tissue? Option first base sledge microtome, option two sliding microtome, option three freezing microtome, option four none of these. Answer है option three freezing microtome. Knife used in microtome. Tissue के यूनिफॉर्म थिन सीरियल सेक्शंस को कट करने के लिए उपयोग किए जाने वाले इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट्स में से एक है। रूटीन पर्पस के लिए वेज Knife का उपयोग किया जाता है। यह दोनों साइड प्लेन होता है। Size 100 M M to 350 M M in length में होता है। Knife के टाइप्स हैं steel knife, glass knife, diamond knife और सेफिरिन Knife. Knife की प्रोफाइल्स हैं plano concave, bio concave, wedge, tool wedge. हम सबसे पहले बात करते हैं प्लानो कॉन्केव के बारे में। इसका use primarily nitrocellulose embedded tissue को कटिंग करने के लिए किया जाता है। इसका डायग्राम दिखाया गया है इसी स्लाइड पर। दूसरा है बायो कॉन्केव। इसका यूज rocking microtome में किया जाता है। शार्प करने के लिए ये इजी होता है। इसका डायग्राम भी इसी स्लाइड पर दिखाया गया है। नेक्स्ट है वेज। कटिंग फ्रोजन सेक्शंस को ओरिजिनली डिजाइन करने के लिए किया गया है। किसी भी microtome पर सभी प्रकार के सेक्शन को कटिंग करने के लिए उपयोग किया जाता है। वेज का डायग्राम इसके सामने दिखाया गया है।
नेक्स्ट है टूल वेज। यह मुख्य रूप से सेक्शन एक्सेप्शनल हार्ड टिश्यू के लिए उपयोग किया जाता है। डीकैल्सिफाइड डेंस कॉर्टिकल बोन के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अनडीकैल्सिफाइड बोन्स में भी इसका उपयोग किया जाता है। टूल वेज का डायग्राम सामने की ओर दिखाया गया है। तो आइए अब हम इससे रिलेटेड एक प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है, which kind of knife is used for decalcified cortical bone? Option first plano concave, option two biconcave, option three wedge, option four tool edge. Answer है ऑप्शन फोर टूल एज। अब हम बात करते हैं microtome knife sharpening के बारे में। मैनुअल प्रोसीजर और ऑटोमेटिक प्रोसीजर, ये दो टाइप का है। फर्स्ट है होनिंग, सेकंड है स्टॉपिंग। हम बात करते हैं फर्स्ट होनिंग के बारे में। Microtome Knives को एक स्पेशल स्टोन के अगेंस्ट शार्प किया जाता है, जिसे होन के रूप में जाना जाता है। होनिंग नाइफ के कटिंग एज को ग्राइंडिंग के लिए एक हार्ड अब्रेसिव सरफेस पर नाइफ को शार्प करने के लिए संदर्भित करता है। अब्रेसिव सरफेस के लिए स्टोन के टाइप्स बिल्गेन ब्लैक वेन और एरकानसेज एलोक्साइट और कार्बोडम कंपोजिट्स होन को नॉन स्किड सरफेस पर रखते हैं। डैम्प क्लोथ का उपयोग होन के मूवमेंट को रोकने के लिए किया जाता है। ल्यूब्रिकेशन के लिए लाइट ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल या सोपी वाटर प्रयोग किया जाता है। कटिंग एज ऑपरेटर और रफली हील से दूर सामने की ओर होता है, जो लगभग होन के नियरेस्ट एंड के सेंटर में होता है। नाइफ को थंब और फोर फिंगर के बीच बैक पर थंब और फ्रंट सरफेस पर फोर फिंगर को रखा जाता है। नाइफ को हील से टो की ओर होन के अदर एंड पर फॉरवर्ड डायगोनली पुश किया जाता है। अपनी बैक के ऊपर से घुमाया जाता है और जब तक हील सेंटर के कटिंग एज के साथ सेंटर में नहीं हो जाती तब तक पूरी तरफ घुमाया जाता है और फिर डायगोनली तरीके से वापस लाया जाता है। फिर इसे पूरे ओरिजिनली पोजीशन में बदल दिया जाता है, जैसा कि इस डायग्राम को देखकर हम समझ सकते हैं।
सेकेंड टाइप है स्टॉपिंग। एक ऑलरेडी फेयरली शार्प एज को पॉलिशिंग करने की प्रोसेस होती है। फ्लेक्सिबल या हैंगिंग या रिजिड हो सकता है। यूज़ करने से पहले और रेगुलरली एनुअली स्ट्रोप्स को ऑइल्ड वेजिटेबल ऑयल और ड्रेस्ड फाइन कार्बोंडम पाउडर से तैयार किया जाता है। रिजिड टाइप एक सिंगल लेदर स्ट्रोप होता है जो वुडन फ्रेम पर लगभग 12 inch length, 2 inch width, 2 inch height तक फैला हुआ होता है। नाइफ को फोर फिंगर और थंब के साथ रखे गए ऑपरेटर होनिंग के अपोजिट नाइफ की ओर कटिंग एज के पास के एंड पर रखा जाता है। एक्शन होनिंग के ठीक विपरीत होता है। इस डायग्राम के द्वारा हम इस प्रोसेस को अच्छे से समझ सकते हैं। Paraffin section cutting, इसके लिए इक्विपमेंट्स जो यूज़ में लिए जाते हैं water bath, hot air oven, clean slide, ice tray, pencil, teasing needle. Technique है, नाइफ को नाइफ होल्डर में इंसर्ट करते हैं और कस कर स्क्रू करते हैं। ब्लॉक को ब्लॉक होल्डर में फिक्स करें और सुनिश्चित करें कि ये सिक्योर है। फीड मैकेनिज्म एडजस्ट किया जाता है जब तक कि वैक्स ब्लॉक नाइफ को ऑलमोस्ट टच नहीं हो जाए। सुनिश्चित किया जाता है कि ब्लॉक की होल सरफेस नाइफ के पैरेलल मूव करें ताकि सेक्शन का स्ट्रेट रिबन प्राप्त हो। फॉल्टी सेक्शनिंग से बचने के लिए सभी स्क्रू टाइट करने चाहिए। ब्लॉक ट्रिमिंग सेक्शन के लिए रफ नाइफ के साथ 15 माइक्रोन की मोटाई ली जाती है। शार्प नाइफ का इस्तेमाल सेक्शनिंग के लिए किया जाता है। रूटीन वर्क के लिए आवश्यक मोटाई 4 टू 5 माइक्रोन की मोटाई गोस को रीसेट करें। ब्लॉक को सरफेस पर आइस अप्लाई करें ताकि वैक्स हार्ड हो जाए, जो फ्रिक्शनली हीट से सॉफ्ट हो जाएगा। रिबन के रूप में सेक्शंस का एक स्मूथ कंटिन्यूस प्लास्टिक फ्लो होना चाहिए। जब रिबन बंद हो जाता है तो इसे एक फाइन मॉइस्चर्ड ब्रश या फोर्सेप्स के साथ जेंटली पकड़ा जाता है और फिर वाटर बाथ में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। फिर क्रीजेस को हटाने के लिए सेक्शन को water bath temperature 5 to 6 degree below melting point of wax पर तैरने के लिए रख दिया जाता है। क्लीन या एल्ब्यूनाइज्ड स्लाइड पानी में आधा डूब जाता है और एक डाइसेक्टिंग नीडल का उपयोग करके सेक्शन को पिक्ड अप किया जाता है। फिर स्लाइड को एक अपराइट पोजीशन में ड्रेन करने के लिए सेट किया जाता है।
स्लाइड को इंक्यूबेटर में रखा जाता है, जो कि प्लेन स्लाइड के लिए 37 डिग्री ओवरनाइट और एल्ब्यूनाइज्ड के लिए टू आवर 60 डिग्री पर रखते हैं। अब हम इससे रिलेटेड एक प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन है, microtome knife can be shaping by which method? Option A honing, option B stopping, option C both of these, option D none of these. Answer है option C both of these. दोस्तों, कैसा लगा हमारा वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हाँ, लाइक करना न भूलें। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।